नमस्कार दोस्तों, polytechnic Studycenter में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ। इसमें हम वही गिनती के पांच क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तो आप इसको देख लीजिए। यहाँ से मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ। यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ आपसे क्या कि यहाँ पर tan square sixty into sine square forty five into three into sec square thirty plus five into cos square ninety, और यहाँ पर पूरी पूरी हमको वैल्यू गिवन है। तो बेसिकली क्या है यहाँ पर कि अगर हमको इसकी सारी वैल्यूज़ पता है, मैं आपको एक बार याद करा देता हूँ, सारी वैल्यूज़ ओरली याद कराता हूँ, लिख के नहीं, क्योंकि इसको याद आपको होनी चाहिए अभी तक, और याद नहीं है तो आप इसको याद कर लीजिए, काफ़ी आसान होती हैं। सबसे पहले आपको क्या वैल्यू याद रखनी है, मैं आपको कैसे याद करवाऊँगा ये आप वो देखिए ध्यान से। सबसे पहले क्या है, साइन ज़ीरो ज़ीरो, उसके बाद साइन थर्टी, और उसके बाद sine forty five, sine ninety. Sine thirty की वैल्यू कितनी होती है, वन बाय टू, फोर्टी फाइव की होती है वन बाय रूट टू, और साइन सिक्सटी की होती है रूट थ्री बाय टू। अब आते हैं हम कॉस में। तो अगर ये लाइन से आप लिखेंगे zero, one by two, one by root two, root three by two, अब इसको और उसके बाद ज़ीरो, उस वन, उसके बाद आप इसको पलट दीजिए, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होती है। अब आप इसको बिल्कुल पलट दीजिए तो हमारे पास क्या निकल कर आ जाएगा, कॉस ज़ीरो की वैल्यू हमारी हो जाएगी कितनी, वन, कॉस फोर्टी फाइव की कॉस थर्टी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास root three by two, cos forty five की वैल्यू हो जाएगी वन बाई रूट टू, उसके बाद कॉस नाइन्टी की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। और टेन की वैल्यू को आप इन दोनों को डिवाइड कर दें, साइन और कॉस को sine A upon cos A कर दें तो आपको टेन ए की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो इसके अकॉर्डिंग हमारी वैल्यूज़ होती हैं ज़ीरो अपॉन वन हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा, तो टेन ज़ीरो ज़ीरो होता है। ऐसे ही आपकी सारी वैल्यू निकल कर आएंगी। तो यहाँ पर आगे देखते हैं, बेसिकली यहाँ पर सारी वैल्यूज़ हमने अप्लाई करी हैं। हमको पता है कि टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, हमें पता है sine sixty upon cos sixty. Sine sixty की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाय टू, और ये होती है वन बाय टू। आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा कितनी, रूट थ्री। तो यहीं से रूट थ्री वैल्यू निकल कर आ गई, तो हम लोगों ने यहाँ पर रूट थ्री अप्लाई कर दिया। ये हमें पता है sine square forty five one by root two होता है, इसका स्क्वायर करा हमने वन बाई टू हो गया, तो इसको हमने यहाँ पुट करा है। इसके बाद यहाँ पर सेक थर्टी, अगर मैंने आपको यही बताया था कि आपको सेक थर्टी की वैल्यू नहीं पता है तो आप कॉस थर्टी की वैल्यू निकाल लीजिए, और कॉस थर्टी की वैल्यू किसके बराबर होती है, साइन सिक्सटी के, और साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, आपको सिर्फ साइन की पता है तो आपको सारी वैल्यूज पता हो जाएंगी। साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू, तो इसका अपोजिट कर देंगे तो आप टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर देंगे तो आप फोर बाई रूट थ्री, यहाँ पर ज़ीरो और यहाँ पर नीचे की वैल्यूज़, इसको आपने सॉल्व करा तो हमारा आंसर आ गया नाइन। इसको बेसिक सॉल्यूशन यहाँ पर हमको करने को बोला गया था जो कि हमने कर लिया। तो ऐसे करके यहाँ पर हमारा आंसर निकल कर आ गया। इसके बाद हमको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पूछा गया है, एक बार देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में हमसे क्या डिमांड थी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू यहाँ पर है, मैंने थोड़ा सा मिस कर दिया इसको। चलिए यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। यहाँ पर हमको साइन थीटा, यहाँ पे फिर से मैं बताऊंगा आपसे थोड़ा सा मिसप्रिंट है तो आप उसके थोड़ा देखिएगा। साइन थीटा की value minus twelve by root minus twelve by thirteen है और पाई किससे छोटा है यहाँ पर थर्टी रूट यहाँ पर थीटा से, और बड़ा किससे है, बड़ा किससे है थ्री पाई बाय टू से। इसके बीच की वैल्यू हमसे पूछी है तो हमको पता है सेक थीटा की वैल्यू हमको बतानी है। तो यहाँ से हम अपने आंसर की तरफ आएंगे, क्वेश्चन की तरफ आएंगे, तो वो हमें क्या बोल रहा है, हमको ये पता है, यहाँ पे लिख दें आप साइन थीटा की वैल्यू इतनी है और ये चीज़ हमको गिवन है, तो यहाँ पे हम सेक थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। और सेक थीटा की वैल्यू आपको पता होगी, मैंने आपको बताया सेक थीटा कितना हो गया वन बाई कॉस थीटा, और कॉस थीटा को साइन के टर्म में निकालने हैं आपको तो कितना हो जाएगा one root one minus sine square theta. तो यही यहाँ पर आ चुका है, देख सकते हैं आप। इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर बेसिकली कुछ नहीं किया, हम लोग साइन थीटा की वैल्यू तो पता ही थी हमको, तो हम लोगों ने यहाँ पर पुट करी, ये हमारा हम लोग सॉल्यूशन करा इतना छोटा सा। इसके बाद हमारा और वो भी कैसे करा हम लोगों ने वो भी देख लीजिए आप ध्यान से। तो वो हम लोग यहाँ पर सॉल्व करा, यहाँ पर वन नहीं आएगा, यहाँ पर ये गलती है यहाँ पर छोटी सी, देखिए आप कैसे सॉल्व करा हम लोगों ने। One minus one forty four upon one sixty nine, तो जब इसको हम लोगों ने यहाँ पर सॉल्व करा तो ये आया हमारे पास कितना, ये ऊपर चला गया थर्टीन और यहाँ पर आ गया कितना ट्वेंटी फाइव, तो ये थर्टीन बाय फाइव आ गया आंसर कितना माइनस का। तो ऐसे करके यहाँ पर चीज़ों को हमने सॉल्व करा आराम से। आ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमको क्या गिवन है, इसके अकॉर्डिंग समझ में नहीं आ रहा थोड़ा, मैं आपको क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूँ। वहाँ पर भी थोड़ी मिसप्रिंट है, क्योंकि तो मैं यही आपसे दरख्वास्त करूँगा कि जो भी भेजे वो अपना प्रिंट अच्छे से भेजे, क्योंकि प्रिंट अगर सही से नहीं होता तो क्वेश्चन समझाने का कोई अर्थ नहीं रह जाता। यहाँ पर यहाँ पर हमसे क्या बोला गया, साइन थीटा की वैल्यू दी गई है इतनी, तो tan theta and sec theta respectively की वैल्यू क्या होगी। अब मुझे ये भी नहीं पता कि आंसर इसका मतलब ये सही से इसने दिया है कि नहीं दिया है, क्योंकि वही है जितना मेरे को समझ में आ रहा है उतना मैंने सॉल्व करा यहाँ पर। चलिए यहाँ पर देखते हैं, साइन थीटा की वैल्यू यहाँ पर वन फाइव बाय थर्टीन है यहाँ पर, तो हमको टेन थीटा पता है कितना हो जाएगा, sine theta upon cos theta, तो ये हो जाएगा हमारा sine theta upon one minus sine square theta, क्योंकि sine square theta plus cos square theta one होता है। तो यहाँ से हमारा ये वाला आंसर निकल कर आ गया। और फिर हम लोगों ने बेसिकली सारी वैल्यू पुट कर दी यहाँ पर, ऊपर साइन थीटा की वैल्यू आ गई फाइव बाय थर्टीन और यहाँ पर नीचे one minus sine square theta में हमने five one minus twenty five by वन सिक्सटी नाइन लिख दी। तो यहाँ पर हमारी टेन थीटा की वैल्यू आ गई फाइव बाई ट्वेल्व। तो ऐसे करके यहाँ पर हमने इसको सॉल्व करा। इसके बाद सेक थीटा में सिंपली हमको पता है sine sec square theta minus tan square theta one होता है, तो वो हमने यहाँ पर इस वैल्यू पुट करी और हमारा आंसर कितना आ गया थर्टीन बाई ट्वेल्व। इसको आप एक तरीके से और सॉल्व कर सकते हैं, अगर आपके पास थोड़ा टाइम हो जानने का तो मेरी बात सुन लीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसके बाद। कि अगर यहाँ पर हमारे पास मान लीजिए हमको क्या टेन थीटा गिवन है, या फिर आप यही देख लीजिए सेक थीटा हमारे पास कितना गिवन है थर्टीन बाई ट्वेल्व, इसका मतलब कॉस थीटा कितना हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग ट्वेल्व बाई थर्टीन। अगर हमारे पास कितना, अगर हमारे पास cos theta twelve by thirteen है, अगर हम ट्रायंगल बनाएंगे एक राइट एंगल, तो उसमें हम कॉस थीटा हमको पता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो इसके अकॉर्डिंग बेस हमारा हो जाएगा ट्वेल्व और हाइपोटेन्यूज हो जाएगा थर्टीन, और अकॉर्डिंग टू ट्रिपलेट ये हो जाएगा फाइव। तो यहाँ से हम सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। मान लीजिए हमसे टेन थीटा पूछा तो हमें पता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है तो फाइव अपॉन ट्वेल्व हो जाएगा। तो यहाँ से हम अलग अलग वैल्यूज़ फाइंड आउट कर सकते हैं। मान लीजिए हमसे पूछ लिया गया साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है, तो हमको पता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होती है, तो वो हो जाएगा थर्टीन अपॉन फाइव ऐसे। तो ऐसे करके हम यहाँ पर सारी वैल्यूज़ आराम से ईजिली निकाल सकते हैं। आ जाता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर सीधे एक क्वेश्चन है, आइडेंटिटी बेस्ड है। अगर हमको सारा अपना A S T C rule पता है क्या होता है कि हमें ये पता होना चाहिए कि ए एस टी सी यहाँ पर ऑल पॉजिटिव होते हैं, sine cos tan cot tan cosec सारे यहाँ पर पॉजिटिव होते हैं। यहाँ पर सिर्फ साइन और साइन और सेक पॉजिटिव होते हैं, और यहाँ पर कॉस और सेक, यहाँ पर साइन और कोसेक, यहाँ पर कॉस और सेक, यहाँ पर टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या निकल आएगा, cos ninety plus theta, ninety plus A, तो वो हमारा नाइन्टी के ऊपर जा रहा है तो हमारा नेगेटिव रहेगा, क्योंकि वो हमें पता है सेकंड वाले क्वाड्र क्वाड्रेंट में हमारे यहाँ पर कॉस नाइन्टी के प्लस नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर साइन आ गया, ऐसे ही यहाँ पर निकल कर आएगा सेक है, सेक तो सब में पॉजिटिव होता है, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, पॉजिटिव ही लिखा जाएगा वो। इसके बाद one, one eighty minus A कितना होगा, माइनस टेन है। ये सारी वैल्यूज आइडेंटिटी होती हैं, आप इसको याद कर सकते हैं अपने पास। यहाँ पर सेक हमेशा पॉजिटिव होता है तो सेक यहाँ पर पॉजिटिव हो गया। इसके बाद यहाँ पर कितना है फाइव फोर्टी प्लस ए, यहाँ पर माइनस आ गया और कॉट हमारा माइनस आ गया। तो आप इसको ऐसे देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिंपली क्या करा, वैल्यू पुट कर दी सारी सॉल्व करके, माइनस से माइनस कैंसिल प्लस हो गया, तो टेन से टेन गया, साइन, साइन से साइन गया और सेक से सेक गया, तो हमारा यहीं से निकल कर वन आ गया। इसके बाद आखिरी क्वेश्चन हमसे बस ये पूछ रहा था हमसे ध्यान से आप देख सकते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे ये कह रहा था tan plus sine, tan theta plus sine theta equals to m और tan theta minus sine theta equals to n. तो हमें m square minus n square की वैल्यू निकालनी है। तो हमें ये पता है m square minus n square की आइडेंटिटी होती है कि वो उसे हम लिख सकते हैं m square plus n square. तो अगर इसको हम m square plus n square लिख सकते हैं तो ये ऐसे भी लिखा जाएगा मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लंबा है सॉल्व करने को, मैंने लिख भी दिया है, इसकी वजह से मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर tan theta minus tan theta plus sine theta plus tan theta minus sine theta, तो ये sine theta sine theta cancel और यहाँ पर tan theta tan theta cancel. इसके बाद हमारे पास आ गया four into sine theta into tan theta. अभी आप यहाँ पर देखिए मैंने कैसे सॉल्व करा। इसके अगला पेज में कहाँ पे देखा, नेक्स्ट पेज में हम लोगों ने बेसिकली क्या किया, क्योंकि सारे आंसर जो हमारे पास थे, क्योंकि इसके जो हमारे पास ऑप्शंस दिए गए थे वो सारे एम और एन के रिस्पेक्ट में थे, तो हमने बेसिकली क्या किया, एम और एन का इंटू कर दिया, तो जो कि हमारे पास करने पे खुद ब खुद आ गया कितना, sine square theta upon cos theta. ये हमारे पास बेसिकली निकल कर ये आया था साइन स्क्वायर, साइन की पावर फोर थीटा अपॉन कॉस की स्क्वायर थीटा। जब हम इसका अंडर रूट करेंगे, क्योंकि सारे अंडर रूट में थे, तो हमारे पास निकल कर आएगा sine square theta upon cos theta. तो ये हमारा आंसर हो गया, यानी कि हमारा हमें हमें पता यहाँ से ये था, हमें पता यहाँ से ये था four into sine square theta upon cos theta, और हमारा आंसर ये आ गया four in four into under root M N. तो ऐसे करके यहाँ पर हम चीज़ों को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर मैं आपको धन्यवाद कहना चाहूँगा जिसने भी अगर मुझसे पूछा है, थैंक यू मुझसे पूछने के लिए, और जो नहीं पूछ रहे हैं वो भी मेरे से पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम पे मेरी क्वेश्चन करके। और अगर आपको अच्छे समझ में आया है जिसने मुझसे पूछा था, तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा, और आप भी मेरे को मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा पेड कोर्स लेना है तो आप उसकी जानकारी भी आप मुझसे ले सकते हैं, कैसे क्या चीज़ें हैं सारी। धन्यवाद।